दोस्तों अगर आप यूज करते हैं Realme का कोई सा भी डिवाइस और उसमें आपको आ रही है वाइफाय कनेक्शन की प्रॉब्लम यानि कि आपका फोन वाइफाय से कनेक्ट तो है पर आपका वाइफाय नहीं काम कर रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आपको उसका सलुशन और अपने वाइफाय को यहां से रिमूफ कर लीजिए या फॉर्गेट कर लीजिए अब बैक आ जाएए और पावर बटन को लॉंग प्रेस करके यहां से अपने फोन को रीस्टार्ट कर लीजिए रीस्टार्ट करने के बाद वापस सेटिंग्स में आएए वाइफाय पे टैप कीजिए यहाँ पर डाली अपना पासवर्ड और जॉइन पर क्लिक कर दीजिए अब चेक कीजिए आपका वाइफाई चल रहा है या फिर नहीं मेथड नमबर टू दोस्तों आप एक बार अपने राउटर को पांच मिनट के लिए ओफ कर दीजिए और उसके बाद वापस ऑन कीजिए फिर आप अपने वाइफाई को कनेक करिए कभी कभी क्या होता है आपने बहुत दिनों से अपने वाइफाई को नहीं रिस्टार्ट किय होता है तो इस वज़े से भी यह प्रॉब्लम आ जाती है तो आप एक बार अपने राउटर को रिस्टार्ट कर दीजिए मेथड नमबर थ्री सेटिंग्स में जाहिए addctional settings पर क्लिक करिए backup and reset पर क्लिक है इसके बाद reset to factory settings पर क्लिक करिए अब यहाँ से system settings only पर क्लिक करकिए अपनी system settings का reset कर लिजिए और उसके बाद अपने wifi को connect करने करें का try कीजिए और देखिए आपका इंटरनेट काम कर रहा है या फिर नहीं उमीद है आपका Wi-Fi Connect हो गया होगा, आपका Wi-Fi चलने लगा होगा दोस्तों अगर आप मुझे Instagram पर follow करना चाहते हैं तो उसका link मैंने description में दे दिया है वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करना मत भूलिएगा ऐसे ही technology से related वीडियो को देखने के लिए टेक्सर को subscribe कर दे और bell icon को भी प्रेस कर दे ताके इस चैनल की वीडियो के notification आपको मिलते रहे अपना बहुत जादे ख्याल रखिये, अल्ला हाफिस